नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूग चैनल में दोस्तो आजके इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं संधी को कैसे पहचाने सबसे आसान ट्रिक अभी तक आपने संधी पढ़ी होगी आपको संधी समझ में नहीं आयोगी लेकिन आजके इस वीडियो में हम संदी को बहुत ही आसान ट्रिक से जानने वाले हैं दोस्तों आप संदी सब्द को देखेंगे और संदी को बता देंगे कि इसमें कौन सी संदी है तो आज के इस वीडियो में हम बहुत ही आसान ट्रिक से पढ़ने वाले हैं चलिए देखते हैं आज का ये वीडियो, तो आज हम बात करने वाले हैं स्वरसंदी के बारे में, स्वरसंदी की परिवासा हम देखते हैं कि स्वरक के साथ स्वरका जो बेकार होता है उसे स्वरसंदी कहते हैं, ये परिवासा स्वरसंदी की है, कि स्वरक के साथ स्वरका जो कर दोस्तो इनको समझने में बहुत ही कटनाई का सामना करना पड़ता है और इस समय तो समझ में आयाते हैं लेकिन बाद में भूल जाते हैं तो आज हम बहुत ही अच्छी ट्रेक के माद्दे हम से पढ़ने वाले हैं और सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं दीर्ग संदी के बारी में दीर्ग संदी की जो ट्रेक हमने बनाई है वो बनाई है कि दीर्ग मतलब क्या होता है दीर के मतलाब होता है बड़ा दीर के मतलाब क्या होता है बड़ा और बड़ा से एक ट्रेक निकल के बाहारा आती है कि किसी सब्द में दीर की स्वरसंदी को कैसे पहचाना जाएगी तो यहीं से हमें ट्रिक देख रही है कि बड़ा यहां पर लिखा है मतलब हमारी जो ट्रिक बनती है बो बनती है कि बड़ी मात्रा हो जब सब्द में कोई बड़ी मात्रा आए तब बहाँ पर क्या होगी दीर की स्वरसंदी होगी बड़ी मात्रा से ताटपर क्या है जैसे बड़े आखी मात्रा, बड़ी की मात्रा, बड़े ओकी मात्रा इस प्रकार से जो बड़ी मात्रा सब्त में आएगी बहाँ पर कौन सी संदी होगी दीर की स्वरसंदी होगी इसका अगर हम उदागन देखें तो सबसे पहले जो उदागन ही वो है नवागत नवागत मतलब यहाँ पर वावे क्या आ रहा है वावे बड़े आकी मात्रा आ रही है मतलब यहाँ पर क्या हो जाएगा दीर्गिस्वरसंदी हो जाएगी, उसी प्रकार भानुदय, भानुदय में जो है, क्या रही है, बड़े उकी मात्रा आ रही है, साथ ही बड़े आकी भी मात्रा आ रही है, तो यहाँ पर भी क्या होगा, दीर्गिस्वरसंदी होगी, और नेक्स्ट परीक्षा, तो परीक्षा यहां पर आ रही है, तो दोस्तों हमने देखा कि अधेखतर second अक्षर जो होता है, उसमें बड़ी मात्रा आती है, दोस्तों यह ट्रेक है और 95% यह ट्रेक सही, सही मतलब होगी, अधेखतर 95%, 5% यह ट्रेक गलत भी सावित हो सकती है, लेकि दिर्गि स्वरशंदी की जो ट्रेक बनी कि बड़ी मात्रा जहां पर आये वहां पर क्या होगी इस दीर की स्वरसंदी होगी अब आप कोको 생्यार कोकुझजक आप लिए हैं अब बाथ करते हैं हम गुड़ स्वरसंदी की बहुत ही आसां ट्रक है दोस्तो गुड़ परस्वरसंदी आप कभी नहीं भूल शकते और ऐसी बे ट्रिक जो है बहुत ही बहुत ही अच्छी है और जो हमने ट्रिक बनाई है वो क्या है एकी मात्रा या ओकी मात्रा यहां पर देख रहा होगा एकी मात्रा या फिर ओकी मात्रा एक मात्रा लगी हो कहीं पर भी किसी भी एक मात्रा ही है तो एक मात्रा जिस सब्द में लगी हो बहाँ पर गुण स्वर संधी होगी किसी भी सब्द में एक ही मात्रा ओकी मात्रा हो बहाँ पर कौन सी संधी होगी गुण स्वर संधी होगी दोस्तों आप देख लेना और अभी हम लास्ट में अच्छे से पढ़ना सब्दे में अगर एक मात्रा आ रही है तो वहाँ पर कौनसी संदी हो जाएगी गुणस्वर संदी हो जाएगी देखें बीरोदय बीरोदय में अगर हम बात करें तो रा में जो है ओकी मात्रा आ रही है जो की एक मात्रा है क्या है एक मात्रा दो मात्रा तू निहीं देख रही यहां पे तो एक मात्रा आ रही है जो है क्या रही है मात्र की आतरा रही है तो यहांपर भी गुण स्वार संदी हो जाइग तो यहांपर आए चाहिए ओ की झाइक यहांपर कोंसी संदी होती पुण स्वार संदी होती है यह आपको ध्यान रखना है नेक्स देखें ब्रद्धी स्वरसंदी ब्रद्धी स्वरसंदी की जो ट्रेक है वो है दो मात्राएं लगी हमने गुण स्वरसंदी में एक मात्रा पड़ी अब ब्रद्धी स्वरसंदी में ब्रद्धी हो गई एक की तो दो मात्रा हैं हो गई, तो ब्रतिस और संदी में जो हमारी ट्रेक है वो है दो मात्रा हैं, जैसे आई की मात्रा, मतलब यहाँ पर दो मात्रा आ रही हैं, आउकी मात्रा, तो यहाँ पर दो आ रही हैं, तो आई की और आउकी दो-दो मात्रा हैं, दो मात्रा हैं जहाँ पर रही है बहां पर व्रत्तिशवर संधी होगी जहां सब्ध में ऐकी या फेर widespread की मात्रा लगी हो व्रत्तिशवर संधी होगी जैसे अगर हम बात करें सदेव कि EK्क, दंतवस्ट्ट और बनऊस्धिओ तो इसमें क्या आ रहा हैं दो मात्राएं आ रहे हैं इसमें भी दो मात्राएं इसमें भी दो मात्राएं आ रहे हैं दोस्तों तो यहाँ पर सदियो देख लें या फिर एक आई दन्तवस्ट या बनोस्दी देखें तो यहाँ पर ब्रद्धी स्वरसंदी होगी क्यूंकि जो हमारी ट्रेक है वो बोल रही है कि दो मात्राइं जहां पर आएंगी वहां पर कौन सी सन्दी होगी ब्रद्धी स्वर्संदी होगी तो इस प्रकार से ब्रद्धी स्वर्संदी हो जाएगी और बहुत ही अच्छे से आपको बढ़ना है हमने दिरिक संदी पड़ी यहाँ पर बड़ी की मात्रा आ रही थी, गुर सरसंदी पड़ी जहाँ पर एक मात्रा आ रही थी, ब्रदी सरसंदी पड़ी जहाँ पर दो मात्राइं आ रही है, तो यह दोस्तो आपको ट्रिक कैसी लग रही है, हमारा प्रयास कैसा लग रही है, यह हमने बहुत ही मेनत करके यह जब सब्द देखे बहां से कि कैसे मतलब इसकी ट्रिक निकाली जाए तो हमें लगा कि इस प्रकार की ट्रिक जो है 95% सही हो सकती है दोस्तों तो आपको यह प्रयास कहां सा लग रहा है और आप भी एक बार आजबा के देखने अधेकतर उधारने से होंगे यहां पर यह ट सब्द हो या के पहले है हो आदा सब्द वा के पहले हो या फिर रा के पहले अगर कोई आदा सब्द आता है बहां पर कौशी संदी होगी यह सवरसंदी होगी जिस सब्द में यह वा रा के पहले आदा सब्द है बहां यह सवरसंदी हो जाएगी दोस्तों बात करना हो धारन की तो सबसे पहले हम देखें इत्यादी, इत्यादी में या के पहले क्या आ गया, आधा ता आ गया, मतलब या के पहले आधा सब्द आ गया, तो इसमें कौन सी सब्द होगी, संदी होगी, गोले यानसवर संदी होगी, तो इसमें भी कौन सी संदी होगी, गोले यानसवर संद वा आ गया तो यहाँ पर भी स्वरसंदी होगी दोस्तों तो हमारी जो ट्रिक हमने बनाई है वो है कि या वा और रा के पहले कोई अगर आदा सब्दाए वहाँ पर कौन सी संदी होगी यहाँ स्वरसंदी हो जाएगी तो यहाँ पर हमने दीर की स्वरसंदी गुण स्वरसंद अयादी स्वर संदी की जो ट्रेक हमने बनाई है वो है आय, आय, आव और आव, उचान अगर सब्द में इस प्रकार से आय का उचान आए, आय का उचान हो, आव का उचान हो या फिर आव का उचान हो तब वहाँ कौनसी संदी होगी आयादी संदी होगी और साथ ही ए की ओ की आई की और आउ की मात्रा नहीं होगी उस सब्द में आप देख लेना कि उस सब्द में ये आउ आई और आउ की मात्रा नहीं आईगी और उचान होगा आए आउ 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 और अधेक्तर जो सब्द होंगे आयादी संदी के वो तीन अक्षर के होंगे अधेक्तर होंगे, चार के भी हो सकते हैं लेकिन अधेक्तर सब्द तीन ही अक्षर के होंगे दोस्तो तो बात करें उधारन की तो सबसे पहले हमने रखा सयन तो सह, सह, तो सह में क्या आ रहा है? आये आ रहा है, तो यहां पर प्वजी संदी होगी, आयादी संदी होगी, फिर देखें गायक, तो गायक में क्या आ गए? आये, गाये, तो आये आ रहा है उच्चान, तो क्या होगी? आयादी संदी होगी, नाइका की बात करें, तो नाइ मतलब ना आये तो आये आरा तो आये तो नाईका में क्या होगा आयादी संदी यहाँ पर भी हो जाएगी देखें पाबक तो पाब मतलब आब आरा आब तो आब उस चाण आरा है तो पाबक में भी कौन सी संदी हो जाएगी अयादी संदी हो जाएगी और यहाँ पर उधारण में आप देख लें कहीं भी A, O, I और O की मात्रा नहीं आई है और सारे सब्द कितने अक्षर के हैं? तीन अक्षर के हैं तो दोस्तो इस प्रकार से हमने स्वरसंदी के पांचो उधारण देखे और पांचो उधारण की ट्रिक हमने बताई जिनने की आप दो सेकंड में अगर देखेंगे आप सब्द को और उस संदी के बारे में बता देंगे कि इस सब्द में कौन सी संदी है तो देखते हैं दोस्तो प्रस्ण उत्री के वारे में कि आपने क्या सीखा है ये उधारा देखे ट्रिक देखी इतके बाद आपने क्या सीखा है तो सबसे पहले चो उधारा रखा है कि महेंदर में कौन सी संधी है दोस्तो आप इसको देखें महेंदर तो महेंद्र आपको लग रहा होगा कि इसमें क्या मात्रा आ रही है एक मात्रा आ रही है महेंद्र में कौँची मात्रा आ रही है एक मात्रा आ रही है तो हमने ट्रिक पड़ी थी कि जहां पर एक मात्रा आए सब्द में वहां पर कौँची संदी होगी गुण स्वरसंदी होगी, next देखें, माया धीन में कौन सी संदी है, तो माया धीन, माया धीन में क्या आ रही है, बड़ी मात्रा आ रही है, बड़ी की मात्रा आ रही है, बड़े आ की मात्रा आ रही है, यहां पर भी बड़ा आ की मात्रा आ रही है, तो हमने क्या पढ़ा था, डीर की स्वरसंधी हो जाएगी नेक्स्ट आत्यल्प अत्यल्प में ही क्वाश्य Сंथी दोस्तों आप chess. तो अत्यल्प में हमने पड़ा था किया लॺ और तरा करत पहले कोई आधा सब्धा आ है तो वहां पर क्वाश्य संधी होगी यानव श्वरसंधी हो जाएगी तो उसी तरह अत्यल्प की अगर हम बात करें तो यहां के पहले आधाता आ रहा है तो यहां पर कौंसी संदी हो जाएगी यान स्वर संदी हो जाएगी दोस्तो नेक्स्ट पवन तो पवन में कौंसी संदी है तो पवन में आप बताएं कौंसी संदी हो जाएगी पवन में तो दोस्तो पवन जब हम उच्चार्ण करें तो क्या पव तो अव आ रहा तो हमने पड़ा था कि अगर आए आओ और आब अगर उच्चार्ण में आए तब बहां कौन सी संधी होगी बहां पर जो संधी होगी वो आयादी स्वर संधी होगी आयादी स्वर संधी में हमने पड़ा था कि बहां पर ना तो एकी मात्रा होगी ना ओकी मात्रा ना आओकी इस परकार से कोई मात्रा नहीं होगी और जो सब्द होगा वो कितने अक्षर का होगा तीन अक्षर का होगा त यादी स्वरसंदी हो जाएगी, नेक्स देखें मताइक में कौन सी संदी है, तो आप बता है मताइक में कौन सी संदी हो जाएगी, तो देखते हैं दोस्तों कि मताइक, मताइक में क्या आ रहा है, दो मात्राएं आ रही हैं, हमने पढ़ा था कि एक मात्रा जहां आए वहाँ प टो मतक है कि मैं कुछिसी सन्दी हो जाएगी ब्रद्धी स्वर 산थि हो जाएगी तो दोस्तो इस प्रकार से हमने में स्वर जंधी के वारे में अच पड़ा त्रिक से पड़ा दोस्तो हमें आसा है कि आप एटर्ट जो हैं आपको याद हो गई होगी और आप स्वर संधी कभी नहीं भूल सकते अब आप सब्द देखकर ही संधी के वारे में बता सकते हैं तो दोस्तो आपको हमारा ये प्रयास कैसा लगा दोस्तो ये ट्रेक हमने निका लिया है और ये 95% ट्रेक जो है सही सावित होगी और आप ये ट्रिक कभी नहीं बूल सकते ऐसी हमें आसा है दोस्तों और आपको हम बता दें कि हमारा YouTube चैनल IS Study Track और Self Study Classes दो YouTube चैनल है IS Study Track है और Self Study Classes ये दो चैनल हैं दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों सब्सक्राइब का बहुत ही महत्त होता है आप सब्सक्राइब करेंगे तो जो है हमारे दोरा जो भी वीडियो अफ्लोट किये जाएंगे उसकी information आप तक कहुंचेंगी और स जाहे हैं